हेलो फ्रेंज, वेलकम टू माई चैनल, आज मैं आपको एक घरेलू नुस्का बताने जा रही हूँ कि किससे हम अपने तचा को ग्लो ला सकें, तचा में कैसे ग्लो ला सकें, मौस्तिराइज कर सकें, तो आए इस वीडियो को देखते हैं और समझते हैं कैसे हम अपनी तचा को में ग्लो ला सकते हैं, तो सबसे पहले देख सकते हैं, आप मैंने ये ग्लिसरीन लिया हुआ है, और ये है गुलाब जल, ये गुलाब जल देख सकते हैं, आप रोज वाटर, मैंने गुलाब जल लिया हुआ है, और ग्लिसरीन लिया हुआ है, तो इस ग्लिसरीन को क्या करना है हमें एक चम्मच ग्लिस्रीन देना है बस एक चम्मच देख सकते हैं आप एक चम्मच मैंने ग्लिस्रीन दिया है और इसमें रोज वाटर में निक्स करेंगे एक चम्मच दो चम्मच तीन चम्मच चार चम्मच आप गुलाब जल य। और य। दोनों को मिक्स करने के वाद अच्छे से इसरं दे पाम चम्मच दे लॉज बन गया और रोज वाटर की तरह ही है और इसे अपने तुच्छा पे लगाना है आप फेस पे लगा सकते हैं अपने हाथ पे लगा सकते हैं पैर में लगा सकते हैं गले में कहीं पे भी इसे यूज कर सकते हैं अगर आप रात को यूज करते हैं तो रात को इसको लगा ले और सो जा अगर आप दिन में यूज़ करते हैं, तो आप एक दो घंटे लगा लें, हाँ, इसे लगाने के बाद धूप में नहीं निकलना है, आपको घर में ही रहना है, उसके बाद अगर आप कॉटन से चाटे हैं, तो कॉटन से लगा लें, लेकिन मैं तो घर में हाथ से ही ऐसे ऐसे क आपको लगा लेना है और एक दो मिनट तक किसी पर मसाज करते रहना है आपको ऐसे और ये एक दम सूख जाएगा हलका ठोड़ा चिपचिपा रहेगा तो कोई बात नहीं आप रात को भी लगांके सो सकती है लेकिन इसको दो मिनट तक ऐसे अच्छे से मसाज करती रहे जैसे मैं कर रही हूँ उसके बाद अगर दिन में आप लगा रही है तो एक दो गंटे के बाद धोले अगर रात को लगा रही है तो रात को लगाने के बाद इसको सुबर ही दूले तो इससे आपका चेहरा हाथ पैर जहां भी आप लगा रही है बहुत ग्लो करेगा और ये ब वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें थैंक यूँ